स्टूडेंट स्टूडेंट क्वेश्चन है कि a capsule of medicine is in the shape of sphere. Capsule तो आप अगर देखें, कल्पना करें तो इस तरह से होता है, ठीक है, बट ये यहाँ पर नहीं है। जो कैप्सूल यहाँ दिया गया है वो स्फेरिकल शेप में है और इसका डायामीटर यहाँ से यहाँ तक ये three point five M M है। How much medicine in M M cube is needed to fill this capsule. तो आप यहाँ पर देखें, यहाँ पे लिखा हुआ है डायामीटर, आप नोट कर लें, diameter of spherical capsule, spherical capsule is equal to कितना जाएगा, three point five M M. Then you will write here radius of a spherical capsule d upon two is equal to three point five upon two mm. इसको आप इसी फॉर्म में छोड़ दें, कैलकुलेशन करना आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा। अब यहाँ पर पूछा गया कि how much medicine in M M cube is needed to fill this capsule, pi is equal to twenty two upon seven. तो यहाँ पर volume of medicine of medicine fill in this capsule in this capsule is equal to four upon three pi r cube, four upon three pi twenty-two upon seven, r is equal to three point five upon two whole cube millimeter cube. Then one upon sorry four upon three into twenty-two upon seven, three point five upon two, three times को नोट करें क्योंकि क्यू है, upon two, three point five upon two, three point five upon two millimetre cube, ठीक है ना, मिलीमीटर क्यू जाएगा। अब आप देखो कैंसिल करिए इसको, सेवन से करिए जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है ना, और कोई कैंसिल नहीं हो रहा है थ्री से, तो यहाँ से करिए टू एलेवन, इससे करिए टू टू जा, इसको करिए टू वन जा, नीचे कितना बचा थ्री, और ऊपर three point five, three point five and zero point five, one two three. तो यहाँ पर three point five, five five जा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन एंड टू सेवेंटीन, तो यहाँ पर टू नंबर के बाद पॉइंट अपान थ्री और मिलीमीटर क्यूब। अब आप कैलकुलेट करके मुझे बताएं कि इसमें कितना इसमें जो कैलकुलेशन होगी वो कितने पॉइंट्स का होगा, twenty two point four six. इसको आप कैलकुलेट करके थ्री से डिवाइड करिए तो कितना आएगा, twenty two point four six millimetre cube, और ये आपका पूरा आंसर होगा। इतने मिलीमीटर क्यूब जो मेडिसिन है वो इस कैप्सूल के अंदर आएगा। उम्मीद है क्वेश्चन आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, बहुत अच्छी तरह समझ में आ गया होगा अगर आपने इस क्वेश्चन को ध्यान से किया होगा। ये कैप्सूल इस तरह का नहीं होगा, ये याद रखिएगा, ये हमेशा वो स्फेरिकल टाइप में होगा। आप अपने फ्रेंड्स को अधिक से अधिक Share कीजिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। N C E R T के सिलेबस पर आप बहुत फोकस करिए, क्योंकि नाइन्थ और टेंथ में आप N C E R T से ही आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। आप रेफरेंस बुक को पढ़िए, R D Sharma, R S Agarwal, इन सभी बुक्स को ज़रूर पढ़िए। इनसे नॉलेज तो मिलेगा, क्योंकि आपको बहुत सारे क्वेश्चन करने के चांसेस मिलेंगे, लेकिन आप सबसे ज़्यादा फोकस N C E R T पर करें और अन्य बुक से आप प्रैक्टिस ज़रूर करें। Thanks to watch.